Hello my friends, welcome to education point Bhopal. तो फ्रेंड कैसे हैं आप लोग? आई होप बहुत अच्छे होंगे। क्लासेस थोड़ी सी लेट हो गई, कुछ प्रॉब्लम्स था इसलिए। तो आप बोलोगे सर प्रॉब्लम क्या हो गई क्लासेस स्टार्ट होने से पहले ही? प्रॉब्लम ये हुआ बच्चों कि बीटेक वाले को भी सोम पढ़ना है और आप लोगों को भी क्या पढ़ना है, सोम पढ़ना है, ठीक है। और दोनों का बेसिक क्या है, सेम है। डिप्लोमा वालों को बेसिक पढ़ना है और, और, और सोम वाले जो बीटेक वाले हैं उनको बेसिक के साथ साथ उनको हायर लेवल का ही पढ़ना है। तो अगर मैं वीडियो बनाता हूँ तो दोनों का दो तीन वीडियो हमेशा क्या हो जाएगा, सेम हो जाएगा। और यूट्यूब कभी भी सेम कंटेंट को प्रमोट नहीं करता। हो सकता है वो वीडियो को डिलीट कर दे या तो चैनल ही क्या कर दे, सस्पेंड कर दे, क्योंकि जब वो देखता तो बोलता है कि यार ये वीडियो भी सेम और ये वीडियो भी सेम है, दोनों का बेसिक सेम है। तो मैं वहाँ पे फंस गया कि मैं क्या करूँ। तो इसके लिए एक सॉल्यूशन ये निकाला है कि मैं आपके लिए एक प्लेलिस्ट बनाऊँगा, ठीक है। और उस प्लेलिस्ट में जितने वीडियोज़ होंगे वो आपके अकॉर्डिंग ही होंगे, तो आपको कंफ्यूज नहीं होना कि क्या बीटेक और क्या डिप्लोमा। बस आपको ध्यान देना है कि आपका जब भी कोई भी वीडियो नया आए तो आपको कंफ्यूज नहीं होना कि ये बीटेक वालों का है कि आपका है। आप अपना प्लेलिस्ट जाके चेक कीजिए, अगर प्लेलिस्ट में वो वीडियो है तो आप समझ जाओगे कि हाँ ये वीडियो मेरा है और मेरे लिए ही बना गया है। तो ये बात आपको क्लियर हो गई फ्रेंड, तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है, क्योंकि अगर एक ही कंटेंट मैं दो बार डालूंगा तो हो सकता है कि हमारा चैनल ही क्या हो जाए, सस्पेंड हो जाए। तो बेसिक सेम पढ़ना है, तो मैं उसी अकॉर्डिंग पढ़ा रहा हूँ कि आपको वीडियोस का कंटेंट मिल जाए। बस आपको अपना प्लेलिस्ट मैंने डिस्क्रिप्शन में भी दे दिया है, तो उस प्लेलिस्ट में जाकर आप आराम से अपने वीडियोस को देख सकते हो, ठीक है। दूसरी बात फ्रेंड कि वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो। अगर एक हज़ार सब्सक्राइबर हमारे हो जाएंगे तो हम लोग लाइव क्लासेस ले पाएंगे, तो जो भी आपका डाउट है वो क्लियर कर पाएंगे अपन। अभी लगभग पाँच सौ के अराउंड हो गया, पाँच सौ मुझे पता है। अरे चाचा फूफा फूफी जितने भी दोस्त यार हैं उनके मोबाइल सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि एक हज़ार हुआ हमने लाइव क्लास लेना शुरू कर दिया। लाइव क्लासेस में बहुत सारे डाउट्स आपके क्या हो जाएंगे फ्रेंड, क्लियर हो जाएंगे। तो आई होप आपको ये बात समझ में आई हो। और जिन्होंने टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं किया है, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लो, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है। चलिए फ्रेंड, तो अब आगे बढ़ते हैं। सबसे पहली बात, आपको अपना सिलेबस हमेशा ध्यान में रखना है। मैं जब भी कोई नया चैप्टर शुरू करवाऊंगा तो मैं चैप्टर का सिर्फ नाम बताऊंगा, ये कौन सा चैप्टर है ये मैं नहीं बताऊंगा। तो आप सबसे पहले आज अपनी कॉपी के पहले पेज पे लिख लो कि हाँ इतने चैप्टर्स आपको पढ़ने हैं, ठीक है। तो अब आपको सिर्फ और सिर्फ चैप्टर पे ध्यान देना। जैसे कि मैंने बोला कि आज मैं पढ़ा रहा हूँ स्प्रिंग, तो आप देख लो कि हाँ स्प्रिंग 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 मेरा नौवां चैप्टर है, तो आपके हिसाब से वो नौवां चैप्टर शुरू हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड। चलिए तो आज हम लोग स्टार्ट करते हैं Strength of Material, जिसमें आपको आज मैं आपको पूरा सिलेबस समझाऊंगा। और friend strength of material third sem में है डिप्लोमा वालों को, और Strength of Material को अपन Mechanics of Structure भी कहते हैं, Mechanics of Structure भी कहते हैं, जिसे मॉस के नाम से जाना जाता है। और मॉस आपका है फोर्थ सेम में, तो ये फोर्थ सेम वाले को भी क्या हो जाएगा फ्रेंड, काम आ जाएगा। चलिए तो Mechanical diploma third sem में पढ़ना है Strength of Material. बहुत ही टफ सब्जेक्ट है, आपको अच्छे से मेहनत करना पड़ेगा, अदरवाइज एक भी क्वेश्चन नहीं हिलने वाला आपसे फ्रेंड। चलिए तो देखिए चैप्टर्स में सबसे पहला चैप्टर है आपका सिंपल स्ट्रेस एंड स्ट्रेन, ठीक है, जो कि सिंपल इसको क्या बोलते हैं, स्ट्रेस और स्ट्रेन भी कहते हैं। दूसरा जो चैप्टर है वो है Mechanical प्रॉपर्टीज। दूसरा जो चैप्टर है वो क्या है, Mechanical प्रॉपर्टीज। तीसरा चैप्टर है shear force and bending moment. चौथा चैप्टर है प्रिंसिपल स्ट्रेस एंड स्ट्रेन। पांचवा चैप्टर है बेंडिंग स्ट्रेसेस इन बीम। छठा चैप्टर है शियर स्ट्रेस इन बीम। सातवां चैप्टर है डिफ्लेक्शन ऑफ बीम। आठवां चैप्टर है टॉर्शन ऑफ शाफ्ट। नौवां चैप्टर है स्प्रिंग। दसवां चैप्टर है कॉलम एंड स्ट्रट। और ग्यारहवां चैप्टर है stresses in frame, stresses in frame. तो फ्रेंड्स सिर्फ ये दूसरे को छोड़कर, ये दूसरा क्या है, थ्योरी है, इस दूसरे को छोड़कर आपका पूरा सिलेबस न्यूमेरिकल बेस्ड है। न्यूमेरिकल ही न्यूमेरिकल आते हैं, क्वेश्चन पेपर निकाल के देख लेना, हमेशा न्यूमेरिकल ही न्यूमेरिकल आते हैं। तो आप सबसे पहले Mechanical वालों अपना सिलेबस को नोट करो वीडियो को पॉज करके, ठीक है। थोड़ा सा, अ, Civil वालों को भी बात कर लेते हैं। तो Civil वालों को कुछ कम चैप्टर्स पढ़ने, चैप्टर्स कम नहीं, उनको बस मिक्स कर दिया है। तो उनका पहला चैप्टर वही स्ट्रेस एंड स्ट्रेन है, दूसरा प्रिंसिपल स्ट्रेस और स्ट्रेन, तीसरा shear force and bending moment, चौथा मोमेंट ऑफ इनर्शिया, पांचवा स्ट्रेसेस इन बीम, इसमें आपको बेंडिंग स्ट्रेस भी पढ़ना है, शियर स्ट्रेस भी पढ़ना है, छठा analytics of structure, so analytics of truss जिसे अपन स्ट्रेस इन फ्रेम भी कहते हैं, और सातवां कॉलम एंड स्ट्रट। तो फ्रेंड आज का जो ये वीडियो था सिर्फ और सिर्फ इसलिए था कि आप अपना सिलेबस नोट कर लें, ठीक है। और अगर आपको प्लेलिस्ट में दिख रहा है स्ट्रेस और स्ट्रेन तो आप समझ जाएंगे कि ये आपका पहला चैप्टर है। प्लेलिस्ट में अगर आपको दिख रहा है कि प्रिंसिपल स्ट्रेस और स्ट्रेन तो आप समझ जाएंगे कि ये आपका चौथा चैप्टर है। अगर आपको प्लेलिस्ट में दिख रहा है टॉर्शन ऑफ शाफ्ट तो आप समझ जाएंगे ये आपका आठवां चैप्टर है। आपको अपने प्लेलिस्ट के अकॉर्डिंग ही पढ़ना है फ्रेंड, सारे क्वेश्चंस मैं करवा दूंगा, कोई भी दिक्कत की बात नहीं है। तो ज़्यादा से ज़्यादा मैं क्या बोला आपको, शेयर करो ताकि लाइव क्लास हो पाए और मैं आपका जितना भी डाउट हो क्लियर कर पाऊँ। तो आज इसको आप नोट करो, ठीक है बच्चों। तब अपन अगले क्लास में जो आपका प्लेलिस्ट है उससे आप अपना पढ़ना शुरू कर दो, जिससे आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा सबसे पहला चैप्टर स्ट्रेस और स्ट्रेन, जिसके आपको चार से पाँच लेक्चर्स पढ़ने हैं, जिसमें आपका ये चैप्टर खत्म हो जाएगा। उसके बाद मैं पढ़ाऊंगा आपको प्रिंसिपल स्ट्रेस और स्ट्रेन, तो वो भी आपको प्लेलिस्ट में दिख जाएगा, तो आप समझ जाओगे आपका चौथा चैप्टर चल रहा है। उसी तरीके से आप प्लेलिस्ट के हिसाब से अपना पढ़ लोगे, क्योंकि मैं चैप्टर्स का नंबर नहीं बताऊंगा, सिर्फ नाम बताऊंगा, ठीक है। और ये जो एक हज़ार सब्सक्राइबर की बात हुई वो आपको ध्यान रखना है। थोड़ा सा टफ है सोम, थोड़ा क्या कुछ ज़्यादा ही टफ है, लेकिन अगर आप उसे अच्छे से पढ़ते हैं तो वो बहुत ही आसान हो जाएगा आपके लिए। अगर आप सोच रहे हो कि मैं फालतू में पढ़ लूँ तो ऐसा नहीं होने वाला है, पूरा थ्योरी, पूरा न्यूमेरिकल सब भी कवर होगा। आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो, हर एक बच्चों को शेयर करो। अगर व्यूज़ आते हैं, कमेंट आता है तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा, मैं आपके लिए और अच्छा वीडियोस बना पाऊँगा। देखिए मैंने दिमाग लगाया ना कि मैं एक जैसा कंटेंट नहीं डाल पा रहा था, तो मैंने दिमाग लगाया नहीं कि मैं डिप्लोमा वालों के लिए अलग से प्लेलिस्ट बनाऊंगा और जो वीडियोस उनके लिए हैं, उनके अकॉर्डिंग है, मैं उनको उस प्लेलिस्ट में डाल दूंगा। आप बस अपना प्लेलिस्ट खोलिए, अपना चैप्टर्स को पढ़िए। और बीच बीच में जैसे कि स्प्रिंग बीटेक वालों को नहीं पढ़ना है तो इसके लिए मैं अलग वीडियो बनाऊंगा, स्ट्रेसेस इन फ्रेम बीटेक वालों को नहीं पढ़ना है, इसके लिए मैं अलग वीडियो बनाऊंगा। बाकी लगभग बीटेक वालों को पढ़ना है, Mechanical प्रॉपर्टीज़ बीटेक वालों को नहीं पढ़ना है तो मैं इसके लिए अलग वीडियो बना दूंगा। तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। बस आप अपना प्लेलिस्ट देखिए, अपना चैप्टर्स मिला के उस अकॉर्डिंग पढ़ लीजिए, और जब भी कोई दिक्कत हो आप सीधे कॉल लगा लो फ्रेंड। और प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करो, सब्सक्राइब करो, ताकि मैं लाइव क्लास ले पाऊँ। तो आप, आप अपना देखिए आपका प्लेलिस्ट में पहला चैप्टर होगा तो आप वहाँ से पढ़ना स्टार्ट कीजिए। Thank you so much friend, आप इसे नोट कर लो, फिर अपन मिलते हैं आपसे अगले क्लास में।